हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं कि BiggBoss13 में एक कंट्रोवर्सी चली हुई है। उसके बारे में बात करूंगा, प्रियंका के बारे में। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि ऑर्मेक्स कैरेक्टर्स इंडिया लव्स की जो लेटेस्ट रिपोर्ट्स आई है उसके हिसाब से अब्दू जो है बिग बॉस के बन चुके हैं सबसे लव्ड कंटेस्टेंट। दूसरे पे MC Stan, फिर आती है प्रियंका, फिर आती है हमारी archna और फिर आती है shiv Thakrey. अब बात करते हैं बिग, हम सभी को पता है कि archna ने बहुत ज़्यादा रिएक्ट किया, ओवर रिएक्ट किया। उस ओवर रिएक्शन की वजह से ये हुआ कि जो माइंड में बात Shalin ने बिठा रखी थी कि मेरे साथ गलत हुआ गलत हुआ, वो बिल्कुल उन्होंने कंफर्म ही कर दी कि बस गलत हुआ। वो दूसरी तरफ के बारे में सोच ही नहीं रहे थे कि ऐसा तो नहीं कि मैंने कुछ एक्सट्रीम कर दिया हो। Shalin वो सोच ही नहीं रहे थे। अब उनके दिमाग में प्रियंका ने भर दिया ऐसा कि भाई तुम तो सही हो, तुम तो डिमांड करो कि ये बाहर जाए, तुम सही हो, तुम बिल्कुल भी गलत नहीं हो, और ऐसा होता तो इन्हें बाहर जाना ही चाहिए। लेकिन जब वहाँ पे बात कर रहे थे archna की, तो एक बारी हम एक बात सुनते कि वो कह रही थी बार बार salman khan ने कहा, तुमने सुना salman khan ने कहा। अब मुझे ये नहीं पता कि प्रियंका क्या कहना चाहती है। मतलब salman khan भी एक इंसान ही है, salman khan जो बात कहेंगे वो पत्थर की लकीर तो नहीं हुआ। अब salman khan का भी एक विचारधारा है, दो बातें होती है, दो इंसिडेंट होते हैं, लड़ाई होती है, झगड़ा होती है। अब किसका पक्ष salman khan ले रहे हैं, वो क्या सोच के ले रहे हैं, वो salman khan पे डिपेंड है। तो यहाँ पे हर बात पे salman khan का नाम लेना शायद मुझे लगता है कि एक होता है ना लाचारी, उसका सबूत है। वो प्रियंका लाचार थी उस समय, क्योंकि उनके पास जवाब देने के लिए भी कोई बात ही नहीं थी कि उस बात का क्या जवाब दे कि archna भी तो फिजिकल हुई थी और archna तो फिजिकल हुई थी, MC Stan तो फिजिकल होने तक पहुंची नहीं, वो तो पहुंच ही नहीं पाया Shalin तक। लेकिन अगर मान लो Shalin को लग जाता उस समय तो फिर उनका घर से बाहर जाना बनता था। लेकिन क्योंकि MC Stan physical हो ही नहीं पाए तो वहाँ पे क्या बात बनती है कि MC Stan को घर से बाहर निकालो। और नंबर दो बात <clears throat> कि MC Stan और उनका ग्रुप यानी कि shiv Thakrey जब कह रहे थे कि अगर तुम्हें लगता है कि हमें बाहर जाना चाहिए तो तुम archna के समय ऐसा क्यों कह रही थी कि archna को घर के अंदर बुलाओ, archna की गलती नहीं है। तो वहाँ पे उनका जवाब था कि क्योंकि salman khan ने कहा कि archna गलत नहीं थी, पूरी archna ऐसा वैसा। अगर archna गलत नहीं थी तो आप ये बताओ कि वो घर से बाहर गई क्यों। नंबर दो बात कि आप salman khan का नाम क्यों ले रहे हो? क्या आपके अपने कोई माइंड नहीं है, अपना कोई दिमाग नहीं है? आपको salman khan की ही बोलने की ज़रूरत पड़ती है हर चीज़ के लिए? तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं प्रियंका सलमान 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 बहुत ज़्यादा कर रही है, जो कि दिखाता है कि उनकी अपनी शायद सोच ख़त्म हो रही है और वो सलमान के भरोसे ही इस गेम को खेल रहे हैं कि भाई जो salman khan कहेंगे उसके अनुसार वो अपनी गेम चलाएंगे। लेकिन बिग बॉस ऐसी गेम नहीं है। आपको बिग बॉस जीतने के लिए, बिग बॉस में विनर बनने के लिए अपनी एक सोच रखनी ज़रूरी है। आपको कभी-कभी ऐसा ज़रूरी नहीं है कि salman khan से सहमत करना पड़े।
salman khan भी कई बार अलग विचारधारा के हो सकते हैं, तो ऐसा नहीं है कि 100% आपको salman khan से एग्री करना ही आपको बिग बॉस में जो है एक सही मायने में आप साबित करते हैं कि आप सही हैं अगर आप salman khan से एग्री कर रहे हो। तो कहीं ना कहीं प्रियंका जो है इस बात पे बहुत ज़्यादा ओवर रिएक्ट कर गई। सुम्बुल तो ओवर रिएक्ट करी ही करी गई, लेकिन यहाँ पे ये दिख रहा था कि shiv Thakrey जो कि घर के अंदर MC Stan के साथ खड़े रहे थे, उन दोनों पे बात उठ रही थी घर से बाहर जाने की, उन्होंने वहाँ पे एक बात पकड़ी भी archna वाली और उसको लेकर के उन्होंने वो बात घुमाई, मुद्दा बनाया, जिसकी वजह से मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं shiv Thakrey और MC Stan जो है उन्होंने इस मुद्दे में वापसी ली। नहीं तो shiv Thakrey और MC Stan जिस तरह से बात हो रही थी ना कि वो फिजिकल हुए, फिजिकल हुए, फिजिकल हुए, वो ऐसा लग रहा था कि इनका घर से बाहर जाना कहीं ना कहीं तय होने वाला है, क्योंकि सारे के सारे लोग, ये जो दूसरी पार्टी के लोग हैं, इन्होंने बहुत हल्ला मचा दिया था, बहुत ज़्यादा हल्ला। लेकिन जब shiv Thakrey ने बात उठाई archna वाली, तो कहीं ना कहीं ये लगा कि जब archna फिजिकल हुई थी तब भी जब archna घर से बाहर गई थी तब भी प्रियंका जो है सपोर्ट करी थी उसे घर के अंदर लाया जाए। लेकिन यहाँ पे तो फिजिकल जब हुए ही नहीं है, किसी को ना थप्पड़ मारा, ना चांटा मारा, ना गला दबाया, ना कुछ किया, तो कैसे आप डिमांड कर सकते हैं घर से बाहर जाने की जब आपने archna के समय यही नहीं की थी। प्रियंका यहाँ पे कहीं ना कहीं अपनी एक सेल्फ जो अंडरस्टैंडिंग होती है ना, आप खुद कुछ बातों को अंडरस्टैंड करते हैं देख करके। ऐसा नहीं कि अपोजिट में शिव है तो आपको उछलना ही उछलना है। हमें पता है कि शिव उनका कंपटीशन है, उन्हें पता है कि अगर घर के अंदर उन्हें ट्रॉफी जीतनी है तो 2 से 3 ही ऐसे लोग हैं जिनसे उन्हें कंपटीशन करना पड़ेगा, जैसे कि अब्दू हो गए या फिर शिव हो गए, इन्हीं कंटेस्टेंट से जो है उनका कंपटीशन होगा फाइनल में। तो यहाँ पे वो पता है मुझे कि अभी से ही टारगेट कर रही है शिव को, लेकिन इसी टारगेट अननेसेसरी जब आप टारगेट करोगे किसी को, आपकी अच्छी खासी गेम भी कई बार ख़राब हो जाती है। आपको क्या है कहना कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।